दोस्तों, आज आप सुनेंगे शर्लॉक होम्स सीरीज की अगली कहानी the disappearance of Lady Frances Carfax Hindi में। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं अपनी कहानी। मैं शर्लॉक होम्स के बेकर स्ट्रीट वाले कमरे में बैठा हुआ था। वो मेरे बूट्स की तरफ बड़े ही ध्यान से देख रहा था। अचानक उसने सवाल किया, टर्किश क्यों? मैंने हैरानी से जवाब दिया, अरे ये इंग्लैंड में ही बने हैं। मैंने इनको कल ही खरीदा है। हाँ हाँ, वो तो मुझे दिखाई दे रहा है। मैं तुम्हारे जूतों की बात नहीं कर रहा था वाटसन, मेरा मतलब था बाथ से। तुमने टर्किश बाथ क्यों लिया? क्योंकि ये मेरी सेहत के लिए अच्छा है और मैं थोड़ा चेंज चाहता था इसलिए। तो फिर तुमको ऐसी जगहों पर मौजूद लोगों से अपने जूतों के लेसेस नहीं बंधवाने चाहिए वाटसन। तुम खुद उनको ज़्यादा बेहतर तरीके से बांध लेते हो। मैंने अपने जूते के फीतों को देखा और पाया कि वाकई वो थोड़े से अलग ढंग से बंधे हुए थे जैसा उनको मैं बांधा करता था। मैंने मन ही मन सोचा, ये आदमी तो वाकई कमाल है, छोटी से छोटी चीज़ों का अंतर भी पकड़ लेता है। होम्स अभी भी बोले जा रहा था, अगर तुम वाकई चेंज चाहते हो वाटसन, तो मेरे पास तुम्हारे लिए एक काम है। तुम स्विट्जरलैंड जा सकते हो, सारे खर्चे हमारे क्लाइंट के सिर पर होंगे। मैं भी साथ चलता, लेकिन मेरे पास यहाँ एक ज़रूरी केस है जिस पर मुझे कुछ काम करना है, और वैसे भी मैं अपने हाउसकीपर के हाथों का बना खाना ज़्यादा प्रेफर करता हूँ बजाय विदेशी खाने के। मिसेस हडसन वाकई बहुत अच्छा खाना बनाती हैं। तुम लंच के लिए क्यों नहीं रुक जाते वाटसन? धन्यवाद होम्स, लेकिन मैं रुक नहीं सकता, मुझे घर जाना है, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। लेकिन होम्स नहीं माना और उसने मुझे रोक लिया। उसने आगे कहा, स्कॉटलैंड यार्ड में मुझे कुछ ज़रूरी काम है जिसकी वजह से मुझे लंदन में ही रुकना होगा। एक ऐसा अपराधी है जो मेरे यहाँ ना होने का बहुत बुरी तरह से फ़ायदा उठाएगा, लेकिन उस बात को मैं अभी डिस्कस नहीं करना चाहता। अच्छा, स्विट्ज़रलैंड के बारे में मुझे और बताओ, मैंने सवाल किया। होम्स ने बताया, ये केस लेडी फ्रांसिस कारफैक्स के बारे में है जो रफ्टन के स्वर्गीय अर्ल की बेटी हैं। उनकी उम्र करीब चालीस साल है। अपनी उम्र के लिहाज से वो बहुत ही खूबसूरत हैं और उनकी अभी शादी नहीं हुई है। उनके पिता की मौत के बाद हालांकि संपत्ति का बड़ा हिस्सा और घर और सारा पैसा उनके भाई के पास चला गया, लेकिन फिर भी उनके पास भी पैसे की कमी नहीं है। उनके पास कुछ बहुत ही कीमती स्पेनिश गहने हैं जिनको वो हमेशा अपने पास रखती हैं। अब क्योंकि उनके पास कोई घर नहीं है और उनकी शादी भी नहीं हुई है, इसलिए वो एक जगह से दूसरी जगह पर घूमती रहती हैं और ऐसी हर यात्रा में उनके वो गहने उनके साथ ही होते हैं। और फिलहाल जो परिस्थितियां हैं उनके हिसाब से मुझे संदेह है कि वो खतरे में है। मैंने थोड़ा उलझे हुए स्वर में कहा, मैं कुछ समझा नहीं होम्स, क्या तुम्हें पूरा यकीन है कि वो इस वक्त स्विट्जरलैंड में ही हैं? आहा वाटसन, यही तो सबसे इंटरेस्टिंग सवाल है। लेडी इस समय स्विट्जरलैंड में हैं या नहीं, वो जिंदा हैं या मर चुकी हैं, इन सारी बातों के बारे में ना तो मुझे ही और ना ही किसी और को कुछ भी पता है।
आखिरी बार जब उनके परिवार वालों का उनसे संपर्क हुआ था,
उस बात को भी पांच हफ्ते से ज्यादा बीत चुके हैं।
इंग्लैंड में उनकी एक दोस्त है जिसको वो अक्सर पत्र लिखा करती हैं। उसके पास भी उनका काफी समय से कोई पत्र नहीं आया है।
क्या किसी और ने उनको देखा है?
मैंने पूछा। ये खबर मिली है कि चार हफ्ते पहले वो स्विट्जरलैंड के एक बैंक में गई थी और वहां से उन्होंने पचास डॉलर का एक चेक अपनी नौकरानी के नाम लिखा था। तुम वहां जाओ और पता करो। अगर तुम्हें कोई भी और खबर या जानकारी मिलती है तो मुझे तुरंत टेलीग्राम करना। इतना कहकर होम्स ने मुझे लॉसेन के एक होटल का पता लिखकर कागज मेरे हाथ में थमा दिया। होम्स, क्या तुम वाकई चाहते हो कि मैं इस केस की तहकीकात करूं? मैंने पूछा। हाँ हाँ बिल्कुल, मैं यही चाहता हूं वाटसन। ये रहा तुम्हारा टिकट फर्स्ट क्लास का, और चलो अब हम खाना खाते हैं। दो दिन के बाद मैं लॉसेन के उस होटल में था। वहां मुझे पता चला कि लेडी फ्रांसिस कारफैक्स अक्सर वहां रुका करती हैं। वो एक बहुत ही सभ्य और प्यारी महिला हैं। उनको किताबें पढ़ने का शौक है और वो अक्सर लंबी सैर के लिए जाती हैं। उन्होंने होटल के मालिक को ये भी बताया था कि वो पूरी गर्मियां वहां रुकने वाली हैं, लेकिन पाँच हफ्ते के बाद उन्होंने अचानक पूरा भुगतान कर दिया और जल्दबाजी में वहां से चली गईं। होटल का जो हेड वेटर था उसकी उनकी नौकरानी मैरी से सगाई हुई थी और उनके वहां से जाने की उनकी योजना के बारे में हेड वेटर को भी बिल्कुल नहीं पता था जब तक उसे मैरी की एक चिट्ठी नहीं मिली। चिट्ठी में लिखा था कि वो फ्रांस जा रही है अपने परिवार वालों को अपनी सगाई के बारे में बताने। मैंने हेड वेटर से बात करने की इच्छा जाहिर की। वो मुझे लेडी फ्रांसिस के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बता पाया। मैरी कभी भी उससे अपनी मालकिन के प्राइवेट मामलों के बारे में बातचीत नहीं किया करती थी। लेकिन एक रोचक बात उसे याद थी। जाने से पहले के कुछ दिनों में मैरी की मालकिन यानी लेडी फ्रांसिस काफ़ी दुखी और परेशान नजर आने लगी थी। मैरी ने एक दाढ़ी वाले और काले बालों वाले आदमी को झील के नज़दीक उनकी बाह पकड़कर खड़े हुए देखा था। मैरी को लगा कि वो आदमी उनका पीछा कर रहा था, क्योंकि वो बाद में उसे होटल के नज़दीक भी नजर आया था। इस बात के कुछ ही समय बाद लेडी फ्रांसिस वहां से चली गई थी। इतनी बात बताकर वेटर ने मुझे फ्रांस का मैरी का पता भी दिया और मुझे सलाह दी कि मैं शहर की ट्रैवल एजेंसी से बात करूं। उसकी सलाह मानकर मैं वहां गया और मेरे तारीख बताने पर उन्होंने मुझे उस दिन की दो टिकटों की कॉपी दी जिसको दो अंग्रेज महिलाओं को बेचा गया था। ये टिकटें बेडन के लिए खरीदी गई थीं। जिस महिला ने उनके लिए भुगतान किया था उसने अपना कोई नाम या पता नहीं छोड़ा था और ना ही उन्होंने ट्रेन से भेजे गए सामान के लिए कोई पता वहां दर्ज कराया था। मैं बेडन पहुंचा और मैंने वहां होटलों और गेस्ट हाउसों की खाक छाननी शुरू की। काफ़ी मशक्क़त के बाद एक होटल मैनेजर ने मेरे बताए हुलिये से लेडी फ्रांसिस की पहचान कर ली। उसने बताया कि उनकी नौकरानी सिर्फ एक ही रात के लिए वहां रुकी थी। लेडी से मिलने जुलने के लिए दो मेहमान आते थे।
एक थे डॉक्टर श्लेसिंगर और दूसरी उनकी पत्नी। डॉक्टर श्लेसिंगर मूल रूप से साउथ अमेरिका के थे। वहाँ पर वो काफ़ी बीमार हो गए थे और उसके बाद डॉक्टर की सलाह पर कुछ दिन आराम करने के लिए वो बेडन आए थे। वो एक बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति थे और अक्सर मिशनरियों के साथ किए अपने कामों के बारे में बताया करते थे। लेडी फ्रांसिस कारफैक्स उनके इस मिशनरी वर्क में काफ़ी रुचि ले रही थी और उनकी मदद भी करना चाहती थी। जब वे लोग होटल छोड़कर वहाँ से गए तो डॉक्टर श्लेसिंगर ने ही उन तीनों के बिल का भुगतान किया था और उन्होंने ये भी बताया था कि वे लोग वहाँ से लंदन जाएंगे। इतनी बातें बताकर होटल के मैनेजर ने अचानक कहा, अरे हाँ, मैं आपको एक बात तो बताना भूल ही गया सर। आप अकेले ही नहीं हैं जो लेडी को खोज रहे हैं। एक और व्यक्ति भी उनके बारे में पूछते हुए यहाँ आया था। वो एक लंबा दाढ़ी वाला आदमी था। देखने में तो वो अंग्रेज ही लगता था, लेकिन उसका लहजा थोड़ा अलग था। उसने कहा था कि वो काफ़ी समय विदेश में रहा है, इस कारण उसका लहजा थोड़ा बदल गया है। मैनेजर की ये बात सुनकर मुझे पूरा यकीन हो गया कि इस आदमी का लेडी के गायब होने में ज़रूर कोई ना कोई हाथ है। मैंने होम्स को एक टेलीग्राम लिखा जिसमें ये सारी बातें बताते हुए बताया कि मैंने कितनी जल्दी और कितनी कुशलता से लेडी के बारे में सारी बातों का पता लगा लिया था और अब मैं उनकी मेड से बात करने के लिए फ्रांस जा रहा था। मेरे टेलीग्राम के जवाब में मुझे लौटती डाक से होम्स का एक टेलीग्राम मिला जिसमें लिखा था, माय डियर वाटसन, होटल के मैनेजर और वेटरों से पता करके मुझे बताओ कि डॉक्टर श्लेसिंगर का बायां कान देखने में कैसा था। मुझे उसकी छोटी से छोटी डिटेल चाहिए। होम्स के टेलीग्राम को पढ़ने के बाद मुझे उसके ऊपर इतनी ज़ोर से गुस्सा आया कि मन किया अगर वो मेरे सामने हो तो उसके चेहरे पर दो घूंसे जड़ दूं। मेरी मेहनत की तारीफ करने की बजाय वो इतना भद्दा मजाक मेरे साथ कर रहा था। मैंने उसके इस टेलीग्राम पर कोई ध्यान नहीं दिया और अपनी जांच को जारी रखने का निश्चय करते हुए मैं फ्रांस के लिए निकल गया। नौकरानी का पता ढूंढने में मुझे कोई खास परेशानी नहीं हुई। वो एक छोटे से गांव में रहती थी और मैंने जल्दी ही उसका घर ढूंढ लिया। जब मैंने उसे बताया कि उसकी मालकिन लापता है तो वो बहुत ही परेशान और दुखी हो गई और उसने मुझे वो सारी बातें बताई जिनको मैं जानना चाहता था। उसने कहा, मुझे ये सुनकर बहुत ही अफसोस हुआ सर। मेरी मालकिन मेरे ऊपर नाराज़ थी कि मैं उनको छोड़कर जा रही थी। हमारी इस बारे में बहस भी हुई। जब मैं जा रही थी तो उन्होंने मुझे एक चिट्ठी दी। उसके साथ ही पचास पाउंड का एक चेक भी था जो उन्होंने मेरी शादी के तोहफे के तौर पर दिया था। मेरी मालकिन हमेशा से ही बहुत ही दयालु और बहुत ही अच्छे दिल वाली रही हैं, लेकिन जब से लॉसेन में लेक के पास वो उस आदमी से मिली तब से उनके अंदर अजीब सा बदलाव आ गया।
कौन था वो आदमी? मुझे उसका हुलिया बताओ, मैंने कहा। जैसे ही उसने उस आदमी के बारे में बताना शुरू किया, उसकी नज़र सामने की खिड़की पर पड़ी और वो डरे हुए स्वर में ज़ोर से चिल्लाई, वो रहा वो आदमी, वही जिसके बारे में मैं अभी आपको बता रही थी। वो हमारा भी पीछा कर रहा है। मैं फुर्ती से दरवाजे से बाहर निकला और गली में भागा। कुछ ही दूर जाकर मैंने उस आदमी को पकड़ लिया। वो बहुत ही बड़े डील डॉल वाला विशालकाय आदमी था। एकदम लंबा, चौड़े कंधे, काली दाढ़ी और बड़ी बड़ी काली ब्राउन आँखें। उसके शरीर का रंग गहरा ब्राउन था, जैसे धूप से झुलसा हुआ हो। मैंने उससे कड़क स्वर में पूछा, कौन हो तुम? आप ये क्यों जानना चाहते हैं? उसने बड़े ही मुलायम स्वर में पूछा, मैं लेडी फ्रांसिस कारफैक्स को ढूंढ रहा हूँ। वो लापता हैं और मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि उनके लापता होने के पीछे तुम्हारा ही हाथ है। अब जल्दी बोलो, तुमने उनको कहाँ छिपा कर रखा है या तुमने उनके साथ क्या किया है? उस आदमी ने गुस्से में मेरे शब्दों को दोहराया, मैंने उनके साथ क्या किया है? ये सवाल तो मुझे तुमसे पूछना चाहिए। तुमने उनके साथ क्या किया है? बोलो। और इतना कहकर उसने अपने दोनों हाथ मेरे गले पर कस दिए। उसकी पकड़ इतनी मज़बूत थी
कि मेरा दम घुटने लगा।
मैंने खुद को छुड़ाने की बहुत कोशिश की, लेकिन छुड़ा नहीं पाया। उसकी उंगलियों का शिकंजा मेरे गले पर कसता ही जा रहा था। तभी सामने वाले कैफ़े से एक आदमी दौड़ता हुआ वहाँ पर आया। रुक जाओ, वो उस आदमी के ऊपर चिल्लाया। फिर उसने फुर्ती से उसकी बाह पकड़कर मरोड़ दी और मेरा गला उसकी पकड़ से छूट गया। ये तो अच्छा हुआ कि मैं समय पर आ गया। तुमने इस पूरी इन्वेस्टिगेशन में एक भी काम ढंग का किया है, वाटसन? मैं बुरी तरह से चौंक पड़ा और मुझे समझ नहीं आया कि अचानक ये क्या हुआ था। मैंने उस आदमी को ध्यान से देखा और फिर पाया कि वो बदले हुए वेश में मेरा दोस्त शर्लॉक होम्स था। गुस्से और खींच से भरा मैं चिल्लाया, तुम्ही ने तो मुझे यहाँ भेजा था। अगर तुम्हें लगता है कि मैंने कोई काम ढंग से नहीं किया है तो तुमने खुद ही क्यों नहीं कर लिया? होम्स ने बड़े ही आराम से मुस्कुराते हुए जवाब दिया, हाँ, मैंने किया ना बढ़िया। मैंने एक ऐसे आदमी को ढूंढा जो हमारी मदद कर सकता है और तुमने उसी के साथ झगड़ा करना शुरू कर दिया। अरे, ये आदमी लेडी फ्रांसिस की मेड का पीछा कर रहा था। इसे पता है कि लेडी कहाँ पर है, मैंने तीखे स्वर में कहा। ठीक है, अगर इनको पता है तो ये बात हम इनसे शांति से भी पूछ सकते हैं, लेकिन पहले मैं तुम्हारा इनसे परिचय करवा दूँ। ये हैं sir Philip Green, Lady Frances Carfax के एक पारिवारिक दोस्त। और माफ़ कीजिएगा सर फिलिप, मुझे आपका हाथ मरोड़ना पड़ा। अगर मैं ऐसा नहीं करता तो वाटसन का दम बस घुटने ही वाला था और मैं अपने दोस्त का ऐसा हाल होते हुए नहीं देख सकता था।
सर फिलिप ग्रीन ने थोड़ा शर्मिंदा होते हुए कहा, अरे नहीं मिस्टर होम्स, माफ़ी तो मुझे मांगनी चाहिए। मेरे दिमाग को पता नहीं क्या होता जा रहा है। मैं इस पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जिसको चाहता हूँ वो है लेडी फ्रांसिस, और मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि अब उनके गायब होने पर मैं क्या करूँ। आइए हम लोग कैफ़े में वापस चलते हैं और फिर वहाँ आराम से बैठकर आप मेरे दोस्त वाटसन को सारी कहानी सुना सकते हैं, होम्स ने कहा। हम लोग अंदर जाकर बैठ गए और ग्रीन ने अपनी कहानी सुनानी शुरू की। मुझे हमेशा से ही फ्रांसिस से प्रेम था और मुझे लगता था कि वो भी मुझे चाहती है। जब मैं पहली बार उससे मिला तो मैं बहुत ही जवान और बेवकूफ़ था। मेरे व्यवहार से उसे लगा कि मैं उसके प्रति गंभीर नहीं हूँ। उसके पिता ने मुझसे कहा कि मैं भविष्य में कभी भी उनकी बेटी से ना मिलूं क्योंकि उसकी शादी कहीं और होने वाली है। मैंने उनकी बातों पर यकीन कर लिया, लेकिन अब मैं जानता हूँ कि ये सब बातें गलत थीं। फ्रांसिस के पिता ने मुझसे झूठ बोला था। उस समय मेरे पास ज़्यादा पैसा भी नहीं था। पैसा कमाने की उम्मीद में मैं साउथ अफ्रीका चला गया। वहाँ मेरा काम जम गया और मैंने काफ़ी ज़मीन और जायदाद वहाँ खरीदी। नौकर चाकरों से भरा एक बड़ा सा घर भी खरीदा। लेकिन मुझे हमेशा से लगता था कि मेरी ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी है।
बहुत सालों के बाद।
मेरे दोस्तों से मुझे पता चला कि फ्रांसिस ने भी अभी तक शादी नहीं की थी। मेरे मन में उम्मीद की एक नई किरण पैदा हुई कि शायद वो अभी भी मुझसे प्रेम करती है और इसीलिए उसने शादी नहीं की है। जब मुझे पता चला कि वो Lausanne में है तो मैं तुरंत वहाँ पहुँचा। वहाँ एक झील के किनारे मेरी उससे मुलाकात हुई। उसने मुझे कहा कि शादी के लिए अब हमारी उम्र बहुत ज़्यादा हो चुकी है और कि मैं उसे भूल जाऊँ, लेकिन मेरे दिल में मुझे पूरा यकीन है कि वो अभी भी मुझसे प्रेम करती है। काफ़ी दिनों तक उधेड़बुन में रहने के बाद मुझे एक दिन विचार आया कि मैं उसकी नौकरानी से बात करूँ कि वो अपनी मालकिन से इस बारे में बात करे, और इसी कारण से मैं यहाँ उसकी नौकरानी से मिलने आया था। और अब आप मुझे कह रहे हैं कि फ्रांसिस लापता है। प्लीज़ मुझे बताइए कि मेरी फ्रांसिस के साथ क्या हुआ है। यही पता लगाने के लिए तो हम भी यहाँ आए हैं, होम्स ने कहा। मेरी आपको सलाह है सर कि आप लंदन वापस लौट जाएं और वहाँ का अपना पता मेरे पास भेज दें। मुझे पूरा यकीन है कि आप लेडी को खोजने में हमारी मदद कर सकते हैं। अगले दिन मैं और होम्स लंदन वापस आ गए। जब हम बेकर स्ट्रीट पहुंचे तो एक टेलीग्राम होम्स का इंतज़ार कर रहा था। उसमें लिखा था, उल्टा कान कटा हुआ है, एक टुकड़ा गायब है। इसका क्या मतलब है? मैंने हैरानी से पूछा। ये उस सवाल का जवाब है वाटसन, जो असल में मैंने पहले तुमसे पूछा था, लेकिन तुमने उस पर जरा भी ध्यान नहीं दिया। मैंने तुमसे ये पता करके बताने को कहा था कि डॉक्टर श्लेसिंगर का बायां कान देखने में कैसा दिखता है। जब तुम्हारी तरफ से मुझे कोई जवाब नहीं मिला तो मैंने इसके बारे में पूछने के लिए होटल के मैनेजर को तार भेजा और खुशकिस्मती से उसे डॉक्टर के कान के बारे में याद था और ये उसी का टेलीग्राम है। लेकिन होम्स, लेडी फ्रांसिस के गायब होने से डॉक्टर के कान का क्या संबंध है भला? डॉक्टर श्लेसिंगर का बायां कान एक लड़ाई में कट गया था वाटसन। असल में वो एक फरार मुजरिम है और ऑस्ट्रेलिया की पुलिस को उसकी तलाश है। वो लोग उसे होली पीटर्स के नाम से जानते हैं। सालों से मिस्टर पीटर्स का ये धंधा रहा है कि वो अकेली और अमीर औरतों को अपना निशाना बनाता है। वो पहले उनके साथ दोस्ती बढ़ाता है और फिर उनको ये यकीन दिलाता है कि वो एक मिशनरी है और अगर वो महिला उसकी मदद करेंगी तो उनका सारा पैसा धर्म के कामों में लगाया जाएगा। उसके साथ एक औरत भी रहती है
जो उसकी साथिन है।
जिसे वो अपनी बीवी बताता है। साउथ अमेरिका से ये दोनों एक साथ यूरोप आए हैं। वो इतना गिरा हुआ है कि मरते हुए लोगों तक को नहीं बख्शता। साउथ अमेरिका में जिन मिशनरियों के दल के साथ वो काफ़ी समय से रह रहा था, उनका भी बहुत सारा पैसा चुराकर वो वहाँ से भागा है। जब तक उन लोगों को इस बारे में पता चला, उससे पहले ही डॉक्टर और उसकी साथी जहाज़ पर सवार होकर यूरोप के लिए निकल चुके थे। जितने ज़्यादा समय तक लेडी फ्रांसिस इनके कब्जे में रहेंगी, उतना ही उनकी जान को खतरा बढ़ता जाएगा। इस बात की पूरी पूरी संभावना है कि वो अभी लंदन में ही है, क्योंकि कॉन्टिनेंटल पुलिस की पंजीकरण प्रणाली के कारण विदेशियों के लिए उनके साथ छल करना आसान नहीं है। फिलहाल हम सिर्फ इतना कर सकते हैं कि धैर्य बनाए रखें और उनको खोजने की लगातार कोशिश करते रहें। शाम को मैं लेस्ट्रेड से भी बात करूंगा, लेकिन ना तो पुलिस और ना ही होम्स का अपना नेटवर्क लेडी फ्रांसिस के बारे में कुछ भी पता लगा पाए। लंदन के लाखों लोगों की भीड़ के बीच वो तीनों ऐसे खो गए थे जैसे भूसे के ढेर में सुई। विज्ञापनों द्वारा भी उनको ढूंढने की कोशिश की गई, लेकिन वो भी काम नहीं आई। डॉक्टर श्लेसिंगर के पुराने साथियों पर भी लगातार नजर रखी जा रही थी, लेकिन उससे भी कोई फायदा नहीं हुआ। फिर अचानक एक हफ्ते के बाद रोशनी की एक किरण दिखाई दी। वेस्टमिंस्टर रोड के बॉविंगटन में पुराने स्पेनिश डिजाइन का एक चांदी का शानदार पेंडेंट गिरवी रखा गया था। गिरवी रखने वाला एक बड़ा सा क्लीन शेव्ड मौलवी जैसा दिखने वाला आदमी था। उसका नाम और पता स्पष्ट रूप से झूठा था। दुकानदार उसके कान के बारे में तो कुछ नहीं बता पाया, लेकिन जो हुलिया उसने बताया वो निश्चित रूप से डॉक्टर श्लेसिंगर का ही था। होम्स ने तुरंत सर फिलिप ग्रीन को बुलवा भेजा। हमारा संदेशा मिलते ही वो फौरन बेकर स्ट्रीट हाजिर हो गया। होम्स ने उसे बताया, उसने गहनों को गिरवी रखना शुरू कर दिया है। उसे पकड़ने के लिए ये अच्छा मौका है। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि फ्रांसिस को कोई नुकसान पहुंचा होगा?
उसने बड़े ही बेचैनी भरे स्वर में पूछा। होम्स ने गंभीरता से सिर हिलाते हुए कहा, इतना तो हमें मानकर चलना ही चाहिए मिस्टर ग्रीन कि लेडी उनकी कैद में है। वो जिंदा हैं या नहीं, इस बारे में कुछ कहना अभी मेरे लिए मुश्किल होगा, लेकिन फिर भी हमें बुरी से बुरी खबर के लिए तैयार रहना होगा। आप मुझे बताइए प्लीज़, मैं क्या कर सकता हूँ? मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। क्या वो लोग आपको पहचानते हैं? होम्स ने सवाल किया। जी नहीं, ऐसा संभव है कि वो भविष्य में किसी दूसरे साहूकार के पास जाए। ऐसे में हमें फिर से शुरुआत करनी होगी। दूसरी तरफ अगर उसे उस जेवर का उचित मूल्य मिल गया है और दुकानदार ने उससे कोई सवाल जवाब नहीं किए हैं तो शायद वो उसी दुकान पर वापस जाए। मैं दुकानदार के नाम एक नोट लिखकर तुम्हें देता हूँ। उस नोट को देखकर वो तुमको अपनी दुकान में बैठकर इंतजार करने देंगे। अगर वो आदमी वहाँ कोई दूसरा जेवर बेचने आता है तो तुम उसका पीछा करोगे और देखोगे कि वो कहाँ जाता है। लेकिन सबसे बड़ी बात जो तुम्हें ध्यान रखनी है कि ना तुम अपने मुंह से एक भी शब्द निकालोगे और ना ही उनको ये एहसास होने दोगे कि तुम उनका पीछा कर रहे हो, और गुस्से या जोश में आकर उनको पकड़ने या उनके ऊपर हमला करने के बारे में तो सोचना भी मत। फिलिप ग्रीन इसके लिए तैयार हो गया। दो दिनों तक हमें उससे कोई खबर नहीं मिली। तीसरी शाम जब वो हमारे कमरे में आया तो उसका शरीर उत्तेजना से कांप रहा था और उसका चेहरा पीला पड़ा हुआ था। वो मुझे मिल गया, मिल गया, आते ही वो चिल्लाया। होम्स ने उसे शांति से एक कुर्सी पर बैठाया और फिर कहा, हमें आराम से पूरी बात बताओ। वो एक घंटे पहले ही वहां आई थी। इस बार उसकी पत्नी थी, लेकिन वो जो जेवर लेकर आई थी वो बिल्कुल पहले वाले से मिलता जुलता था। वो एक लंबे कद की पीले रंग की औरत है और उसका नाम फ्रेजर है। जब वो दुकान से बाहर गई तो मैंने उसका पीछा किया। वो कैनिंगटन रोड पर एक दुकान में गई जो अंतिम संस्कार के लिए ताबूत वगैरह बनाते हैं। उसके पीछे पीछे मैं भी दुकान में दाखिल हो गया। वो काउंटर के पीछे खड़ी औरत से कुछ बात कर रही थी। मैं उनकी पूरी बात तो नहीं सुन पाया, लेकिन कुछ इस तरह के शब्द मेरे कान में पड़े कि काम काफ़ी लेट हो चुका है। काउंटर के पीछे वाली औरत ने कुछ बहाना बनाया तो उसने जवाब दिया कि अब इस काम में और देरी नहीं होनी चाहिए। इस पर काउंटर वाली औरत ने कहा कि इसमें उनकी कोई गलती नहीं है, देर इसलिए हो रही है क्योंकि वो सामान्य से अलग हटकर है। इसके बाद वो दुकान से बाहर चली गई। बाहर निकलकर उसने संदेह भरी नजरों से चारों तरफ देखा। मैं एक दरवाजे के पीछे छिप गया। फिर उसने एक कैब बुलाई और उसमें बैठकर वहां से चली गई। खुशकिस्मती से मुझे भी एक दूसरी कैब तुरंत मिल गई और मैंने कैब से उसका पीछा किया। वो ब्रिक्सटन में छत्तीस नंबर के पास उतरी। मैंने अपनी कैब को थोड़ा दूर कोने पर छोड़ दिया और यूं ही इधर उधर टहलते हुए घर का मुआयना किया। घर की निचली मंजिल पर एक को छोड़कर बाकी सारी खिड़कियों में अंधेरा था। अंदर का कोई भी दृश्य मुझे नजर नहीं आ रहा था। मैं वहीं पर खड़ा हुआ सोच रहा था कि अब आगे क्या करूं कि तभी मेरे पास से एक वैन गुजरी। ये ढकी हुई वैन थी और उसमें दो लोग थे। वैन उस घर के सामने जाकर रुकी। वो लोग नीचे उतरे। उन्होंने वैन से कुछ निकाला और उसको सीढ़ियों से हॉल के दरवाजे तक ले गए। उस वक्त मुझे वो चीज़ नजर आई। वो एक ताबूत था मिस्टर होम्स। एक पल के लिए तो मेरा मन किया कि मैं भी उनके पीछे घर में घुस जाऊं, लेकिन फिर मैंने बड़ी मुश्किल से खुद पर काबू किया। उन लोगों के दरवाज़ा खटखटाने पर जिस औरत ने दरवाज़ा खोला वो वही थी जिसका पीछा करते हुए मैं वहां तक पहुंचा था। जब मैं वहां खड़ा था तो उसकी नज़र मेरे ऊपर पड़ गई और मुझे लगता है कि उसने मुझे पहचान लिया। उसके बाद उसने फुर्ती से दरवाज़ा बंद कर लिया और मैं तुरंत आपको सूचना देने यहाँ चला आया। होम्स ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, आपने बहुत अच्छा काम किया। एक वारंट के बिना हमारे लिए कुछ भी कर पाना मुश्किल होगा। मैं आपको एक नोट लिख कर देता हूँ, आप इसे अधिकारियों के पास लेकर जाइए और वारंट प्राप्त कीजिए, तभी हम सही तरीके से कुछ कर पाएंगे। हो सकता है वारंट पाने में कुछ मुश्किल आए, लेकिन मेरे ख्याल से चोरी गए गहनों की बिक्री पर्याप्त सबूत है। बाकी चीज़ों को लेस्ट्रेड संभाल लेगा। लेकिन मिस्टर होम्स, इस बीच कहीं उन्होंने उसकी हत्या कर दी तो? आप ये तो सोचिए कि घर में ताबूत आने का भला क्या मतलब हो सकता है, और ये उसके अलावा और किसके लिए हो सकता है। देखिए मिस्टर ग्रीन, हम वो सब कुछ करेंगे जो किया जा सकता है। हम एक पल भी नहीं गंवाएंगे। आप इस मामले को हमारे हाथ में छोड़ दीजिए। इतना कहकर होम्स मेरी तरफ मुड़ा और बोला, मेरे ख्याल से हमें तुरंत वहां जाना होगा। अगर एक पल भी गंवाया गया तो ये खतरनाक साबित हो सकता है। और कुछ ही पल बाद हमारी कैब संसद के सदनों और वेस्टमिंस्टर ब्रिज के ऊपर से तेजी से आगे बढ़ रही थी। होम्स ने कहा, हम सारी बातों पर एक बार सिलसिलेवार फिर से गौर करते हैं। इन दोनों खलनायकों ने, यानी डॉक्टर श्लेसिंगर और उसकी तथाकथित पत्नी ने मिलकर इस दुखी औरत को पहले उसकी वफादार नौकरानी से अलग किया और फिर ये उसे लंदन लेकर आए। अगर इस बीच नौकरानी ने कोई पत्र लिखा भी होगा तो वो लेडी तक पहुंचने नहीं दिया गया होगा। यहाँ आने के बाद उन्होंने इस घर में लेडी को रखा है और जहां तक मुझे लगता है उन्होंने उसे कैदी बना लिया होगा और उनसे वो सारे गहने भी छीन लिए होंगे जो उनका असली उद्देश्य था। अब उन्होंने एक एक करके उन गहनों को बेचना शुरू कर दिया है। ये बात उनको अभी जोखिम वाली नहीं लग रही है, क्योंकि उनके पास ये सोचने का कोई कारण नहीं है कि किसी को भी उस औरत में दिलचस्पी है। लेकिन अब सवाल ये है कि अगर गहने बेचने के बाद वो उसे जिंदा छोड़ देते हैं तो वो निश्चित रूप से उनके बारे में पुलिस को बता सकती है, इसीलिए वो उसे छोड़ना नहीं चाहेंगे। लेकिन वे उसे हमेशा के लिए कैद करके भी नहीं रख सकते, इसलिए हत्या ही उनके सामने एकमात्र रास्ता है।
अब हम एक दूसरे नज़रिए से इसके ऊपर विचार करते हैं। इस बार हम लेडी की बजाय ताबूत से शुरू करते हैं, जो कि श्रृंखलाओं की कड़ी में सबसे ताज़ा घटना है। हम ताबूत से शुरू करके पीछे की तरफ जाते हैं। घर में ताबूत का आना इस बात की तरफ इशारा करता है कि लेडी की मौत हो चुकी है। अब अगर उन्होंने उनकी हत्या की होती तो वो इस तरह से आधिकारिक रूप से उनका अंतिम संस्कार नहीं करते। वे छुप कर लाश को ठिकाने लगाने के बारे में सोचते, लेकिन यहाँ पर सब कुछ खुला और आधिकारिक और नियमित है। तो इसका क्या मतलब हो सकता है? निश्चित रूप से उन्होंने उसे इस तरह से मारा है जिसके कारण डॉक्टर भी धोखा खा गए हैं और वो उसकी मौत को एक प्राकृतिक मौत साबित करने में सफल हो गए हैं। ताबूत का ऑर्डर देने के लिए उनको दुकान वाले को डॉक्टर का सर्टिफिकेट ज़रूर दिखाना पड़ा होगा, और अगर किसी डॉक्टर ने मौत का सर्टिफिकेट जारी किया है तो इसका मतलब है कि उन्होंने किसी तरीके से डॉक्टर को भी बेवकूफ़ बना दिया है। ज़्यादा संभावना इस बात की है कि वो डॉक्टर भी उनका कोई साथी रहा हो। अब तक हमारी कैब अंडरटेकर की दुकान के पास पहुंच चुकी थी। होम्स ने गाड़ी रुकवाई और मुझे अंदर जाकर पता करने के लिए कहा कि पोल्टनी स्क्वायर वाला अंतिम संस्कार कल कितने बजे होना है। मैं अंदर गया और दुकान के काउंटर पर खड़ी महिला ने मुझे बिना किसी हिचकिचाहट के बताया कि अंतिम संस्कार का समय सुबह आठ बजे का है। जब मैंने वापस आकर ये बात होम्स को बताई तो उसने कहा, देखा वाटसन, कहीं कोई छिपाव या रहस्य नहीं है। सब कुछ एकदम खुला और नॉर्मल है, यानी किसी न किसी तरह से सारे कानूनों और नियमों का पालन किया जा रहा है और इसीलिए उनको लगता है कि उन्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे ख्याल से अब सीधे हमला करने के अलावा और कोई चारा हमारे पास नहीं है। क्या तुम्हारे पास कोई हथियार है वाटसन? पिस्तौल तो नहीं है होम्स, लेकिन मेरी छड़ी है। हाँ ठीक है, ये काफ़ी रहेगी। कुछ देर बाद ही हम पोल्टनी स्क्वायर के बीचों बीच बने उस बड़े अंधेरे से घर के दरवाजे पर दस्तक दे रहे थे। दरवाज़ा खुला और एक लंबी महिला की आकृति दरवाजे पर नजर आई। जी कहिए, उसने कहा। मैं डॉक्टर श्लेसिंगर से बात करना चाहता हूँ, होम्स ने कहा। यहाँ ऐसा कोई व्यक्ति नहीं रहता, औरत ने कड़े स्वर में जवाब दिया और दरवाज़ा बंद करने की कोशिश की, लेकिन होम्स ने अपना पैर बीच में अड़ाकर उसे ऐसा नहीं करने दिया। ठीक है, मैं उस आदमी से मिलना चाहता हूँ जो यहाँ रहता है, चाहे वो अपना नाम कुछ भी बताता हो, होम्स ने भी उतनी ही दृढ़ता से कहा। औरत एक पल के लिए हिचकिचाई, फिर उसने दरवाज़ा खोल दिया और बोली, ठीक है, आ जाइए। मेरे पति दुनिया में किसी का भी सामना करने से नहीं डरते। फिर उसने हमें हॉल के दाहिनी तरफ एक बैठक में ले जाकर बैठाया और हमें वहां इंतजार करने को कहा। उसे गए हुए दो मिनट ही हुए होंगे कि एक बड़े डील डॉल का क्लीन शेवन गंजे सिर वाला व्यक्ति कमरे में दाखिल हुआ। उसका बड़ा सा चेहरा लाल था, गाल लटके हुए थे और चेहरे पर क्रूरता के भाव थे।
उसने अंदर आते ही कहा, आपको शायद कोई गलती लगी है सज्जनों, यहाँ इस नाम का कोई आदमी नहीं रहता। मुझे लगता है किसी ने आपको गलत पता दिया है। होम्स ने बड़ी ही दृढ़ता से कहा, जी नहीं, हमें बिल्कुल सही पता दिया गया है। आप एडिलेड के हेनरी पीटर्स हैं और बेडन और साउथ अमेरिका के डॉक्टर श्लेसिंगर। मुझे इस बात का पूरा यकीन है और मेरा नाम है शर्लॉक होम्स। पीटर ने बिना जरा भी विचलित हुए होम्स को देखा और बोला, आपको क्या लगता है आपका नाम सुनकर मुझे डर जाना चाहिए मिस्टर होम्स? लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर किसी व्यक्ति के मन में कोई बुरी भावना ना हो तो आप इस नाम से तो क्या दुनिया की किसी भी चीज से उसे डरा नहीं सकते। अब कहिए, आप यहाँ किस लिए आए हैं और क्या चाहते हैं? मैं ये जानना चाहता हूँ मिस्टर पीटर्स कि आपने लेडी फ्रांसिस कारफैक्स के साथ क्या किया है जिसे आप बेडन से अपने साथ यहाँ लेकर आए थे। पीटर ने उतनी ही शांति से उत्तर दिया, मुझे भी बहुत खुशी होगी अगर आप मुझे बता पाएं कि वो महिला कहाँ मिल सकती हैं। उसके ऊपर मेरी करीब सौ पाउंड की रकम बकाया है। वो बेडन में मुझसे और मेरी पत्नी से मिली थी। हाँ, ये अलग बात है कि मैं उस समय एक दूसरे नाम का उपयोग कर रहा था। जब तक हम लंदन नहीं आए तब तक वो महिला हमसे चिपकी रही। यहाँ तक कि उसके बिल और उसके टिकटों का भुगतान भी मैंने ही किया। जब हम लंदन पहुंच गए तो उसने हमें एक स्लिप दी और अपने बिलों का भुगतान करने के लिए अपने इन पुराने बेकार गहनों को हमारे पास छोड़ दिया। अगर आप उसे ढूंढ निकालते हैं मिस्टर होम्स तो मैं आपका बहुत ही आभारी रहूंगा। होम्स ने उसे घूरते हुए कहा, मैं उसे ढूंढने के काम पर ही निकला हूं और इस घर से तब तक नहीं जाऊंगा जब तक मैं उसे ढूंढ नहीं लेता। तो आपका वारंट कहाँ है? उसने सवाल किया। होम्स ने अपनी जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया और कहा, इसके बारे में क्या ख्याल है? ये वारंट से भी ज्यादा बेहतर काम करता है। वो आदमी अपने चेहरे पर हैरानी के भाव लाते हुए चिल्लाया, ओह, तो क्या तुम एक चोर हो? होम्स ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, और ये मेरा साथी एक बहुत ही खतरनाक बदमाश है और हम दोनों मिलकर तुम्हारे घर में जबरदस्ती दाखिल हो रहे हैं। तुम्हें जो करना हो कर लो। पुलिस को रिपोर्ट लिखवानी है तो जाओ लिखवा दो, लेकिन हम अभी तुम्हारे घर की तलाशी लेने जा रहे हैं। उस आदमी ने फुर्ती से हॉल का दरवाजा खोला और चिल्लाया, एनी, पुलिस को बुलाओ जल्दी। औरत की एक झलक वहां दिखाई दी और फिर तेजी से गायब हो गई। होम्स ने पीटर्स से सवाल किया, अगर तुमने हमें रोकने की कोशिश की तो ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। अब क्या तुम हमें ये बताने का कष्ट करोगे कि वो ताबूत कहाँ है जो तुम्हारे घर आया है? अब आप ताबूत से भी छेड़खानी करना चाहते हैं। आपको शर्म आनी चाहिए। वो ताबूत इस वक्त प्रयोग में है। उसके अंदर एक इंसान का शव है। मैं उस शव को देखना चाहता हूँ। मेरी सहमति से तो ऐसा कभी नहीं होगा। तो ठीक है, उसके बिना होगा, होम्स ने बड़े ही आराम से कहा और उस आदमी को एक तरफ धकेल दिया।
फुर्ती से हम दोनों हॉल के दरवाजे से बाहर निकल गए। उसके ठीक सामने खाने का कमरा था। वहीं एक मेज पर शैंडलियर के नीचे ताबूत पड़ा हुआ था। होम्स ने फुर्ती से उसके पास जाकर उसका ढक्कन उठा दिया और उसके अंदर जो था उसे देखते ही हम दोनों के चेहरे एकदम से लटक गए। ताबूत की तली में एक बहुत ही दुबली पतली और बूढ़ी औरत का शव रखा हुआ था। उसकी आयु कम से कम सत्तर से अस्सी वर्ष के बीच रही होगी और किसी भी कीमत पर ये लेडी फ्रांसिस का शव नहीं हो सकता था। होम्स के चेहरे पर पहले हैरानी के भाव आए और फिर राहत के। शुक्र है, ये कोई और है, वो धीरे से बड़बड़ाया। तब तक पीटर भी हमारे पीछे पीछे कमरे में आ चुका था। आपने ये बहुत बड़ी गलती की है, मिस्टर होम्स। ये औरत है कौन? होम्स ने उससे सवाल किया। अगर आप जानने के लिए इतने ही मरे जा रहे हैं तो बता देता हूँ, ये मेरी पत्नी रोज स्पेंडर की एक पुरानी नर्स है। ये हमें ब्रिक्सटन वर्क हाउस इन्फर्मरी में मिली थी। हम उसे यहाँ ले आए। वो काफ़ी बूढ़ी और बीमार थी और उसे देखभाल की बहुत ज़रूरत थी। हमने तेरह नंबर के डॉक्टर हॉर्शम को उसके इलाज के लिए बुलाया और उसकी अच्छी तरह से देखभाल की, लेकिन तीसरे दिन उसकी मृत्यु हो गई। डॉक्टर के प्रमाण पत्र में मौत का कारण बुढ़ापा बताया गया है। इसके अंतिम संस्कार का ऑर्डर हमने कैनिंगटन रोड के स्टिम्सन एंड कंपनी को दिया था। वो कल सुबह आठ बजे इनको दफनाएंगे। अब कहिए, अब आपका इस बारे में क्या कहना है? आपने जो हरकत की है वो निहायत ही घटिया और बेतुकी है। आप एक शरीफ आदमी के घर में ज़बरदस्ती घुस आते हैं और ऊपर से रिवॉल्वर दिखाकर उसे डराते धमकाते हैं। यहाँ तक कि आप एक मृत महिला के सम्मान को भी भंग करते हैं। मैं आपको छोड़ूंगा नहीं मिस्टर होम्स। आहा, लीजिए, लगता है पुलिस भी आ गई है। बाहर गलियारे में कुछ आहटें सुनाई दी और उसकी पत्नी ने दो पुलिस वालों के साथ वहां प्रवेश किया। उनको देखते ही पीटर्स जोश भरे स्वर में बोला, ऑफिसर, ये देखिए, ये दो लोग जबरदस्ती मेरे घर में घुस आए हैं। इनको बाहर निकालने में प्लीज मेरी मदद कीजिए। इन दोनों पुलिस वालों में एक हवलदार था और एक सिपाही। होम्स ने अपना कार्ड जेब से निकाला और उसके हाथ में थमा दिया। ये मेरा नाम और पता है और ये मेरे दोस्त डॉक्टर वाटसन हैं। ओह मिस्टर होम्स सर, आपको हम अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन अफसोस की बात है सर कि आप बिना वारंट के यहाँ तलाशी नहीं ले सकते, हवलदार ने कहा। हाँ हाँ बिल्कुल, मैं अच्छी तरह से समझता हूँ, हम बस जा ही रहे थे। पीटर्स जोर से चिल्लाया, तुम उसे गिरफ्तार क्यों नहीं करते? हवलदार ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, हम जानते हैं कि इन सज्जन के साथ क्या करना है। फिर उसने होम्स की तरफ आंख से इशारा करते हुए कहा, आपको तुरंत यहाँ से जाना होगा, मिस्टर होम्स। होम्स ने मेरा हाथ पकड़ा और हम दोनों बाहर निकल आए। हवलदार भी हमारे पीछे पीछे था। माफ़ कीजिएगा मिस्टर होम्स, लेकिन ये कानून की बात है। हाँ हाँ, मैं समझता हूँ सार्जेंट, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। मैं जानता हूँ मिस्टर होम्स, आप बिना किसी कारण के वहाँ नहीं गए होंगे। अगर आपको मेरी किसी भी तरह की मदद की ज़रूरत हो तो प्लीज़ बताइए। होम्स ने मुस्कुराते हुए कहा, हम एक लापता महिला की तलाश कर रहे हैं सार्जेंट, और हमें शक है कि वो उस घर में कैद है। हमें बस वारंट के इशू होने का इंतज़ार है। तो ठीक है मिस्टर होम्स, मैं इस घर पर और इसमें रहने वालों पर पूरी नज़र रखूंगा। अगर कुछ भी घटना होती है तो मैं निश्चित रूप से आपको खबर करूंगा। उसे धन्यवाद देकर हम वहां से विदा हुए। सबसे पहले हम ब्रिक्सटन वर्क हाउस इन्फर्मरी गए। वहां पूछताछ करने पर पता चला कि पीटर्स की बात एकदम सच थी। मिशनरियों के एक जोड़े ने कुछ दिन पहले वहां फ़ोन किया था और उन्होंने दावा किया था कि वहां मौजूद एक बूढ़ी औरत उनकी पुरानी नौकरानी थी और उन्होंने उसे वहां से ले जाने की अनुमति प्राप्त की थी और कुछ दिन के बाद उसकी मौत की खबर पर किसी को भी हैरानी नहीं हुई थी, क्योंकि वो बहुत ही बूढ़ी और बीमार थी और पहले से ही मरने के कगार पर थी। अब हमारा अगला लक्ष्य था डॉक्टर। उसे वाकई उस घर में बुलाया गया था और अपनी जांच में उसने पाया था कि बुढ़ापे के कारण वाकई वो महिला मरने वाली थी। असल में उस महिला ने डॉक्टर के आगे ही दम तोड़ा था और डॉक्टर ने प्रमाण पत्र पर साइन भी किए थे। हमें इतना बताकर उसने कहा, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि वहाँ सब कुछ पूरी तरह से सामान्य था और इस मामले में गड़बड़ी की कोई भी गुंजाइश नहीं थी। उस घर में संदेह करने लायक कोई भी बात नहीं थी। बस एक ही बात उसे अजीब लगी थी कि इतने बड़े घर में रहने वाले लोगों के यहाँ एक भी नौकर नौकरानी नहीं था। डॉक्टर से बात करने के बाद हम स्कॉटलैंड यार्ड गए। वारंट मिलने में कुछ कठिनाइयां आ रही थीं, इसलिए थोड़ी देरी लग रही थी। अगली सुबह तक जज के साइन मिलना संभव नहीं था। निराश होकर हम अपने घर वापस लौट आए। पूरा दिन बीत गया। आधी रात के करीब हमारे हवलदार दोस्त ने ये कहने के लिए फ़ोन किया कि उसने उस बड़े घर की खिड़कियों में इधर उधर टिमटिमाती रोशनी देखी है, लेकिन कोई भी घर से ना तो बाहर गया है और ना ही कोई अंदर आया है। हम इंतज़ार करने के अलावा और कुछ भी नहीं कर सकते थे। होम्स बहुत ही बेचैन और चिड़चिड़ा हो रहा था। कभी बड़ी ही गंभीरता से बैठकर कुछ सोचने लगता, कभी तेजी से इधर उधर चक्कर काटने लगता। उसने खाना भी नहीं खाया और यहाँ तक कि अपने प्यारे पाइप को भी हाथ तक नहीं लगाया। बीच बीच में दो तीन बार वो जोर जोर से चिल्लाता भी रहा। पूरी रात इसी तरह से बीत गई।
सूरज अभी ठीक से निकला भी नहीं था कि वो भागता हुआ सा मेरे कमरे में आया। अंतिम संस्कार का उन्होंने क्या टाइम बताया था वाटसन? आठ बजे ना? हाँ। लेकिन क्या बात है होम्स, अभी सात बजकर बीस मिनट हुए हैं। तुम जल्दी से तैयार हो जाओ वाटसन, अगर एक मिनट की भी देरी हो गई तो मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाऊंगा। पता नहीं मेरे दिमाग को ये क्या हो गया था, मुझे कल से ये बात दिमाग में आई क्यों नहीं। प्लीज जल्दी करो वाटसन। पांच मिनट के भीतर ही हम दोनों कैब में बैठकर ब्रिक्सटन रोड की तरफ उड़े जा रहे थे। लेकिन फिर भी जब हम बिग बेन से गुजरे तो आठ बजने में बस पच्चीस मिनट बचे थे और जब हम ब्रिक्सटन रोड पहुंचे तो बस आठ बजने ही वाले थे। लेकिन हमारी किस्मत अच्छी थी कि दूसरे लोग भी हमारी ही तरह लेट थे। आठ बजकर दस मिनट पर जब हमारी घोड़ा गाड़ी उस घर के सामने रुकी तो अंतिम संस्कार वाली कंपनी की गाड़ी तब तक वहीं खड़ी हुई थी। तीन आदमी घर के अंदर से ताबूत को उठाकर बाहर गाड़ी की तरफ लेकर आ रहे थे। होम्स दौड़ते हुए आगे बढ़ा और उसने उनका रास्ता रोक लिया। इसे नीचे रख दो, तुरंत नीचे रखो। हमें देखते ही पीटर्स गुस्से में जोर से चिल्लाया, तुम फिर से आ गए शैतानों! मैं एक बार फिर तुमसे पूछता हूं, तुम्हारा वारंट कहाँ है? वारंट आ रहा है और ये ताबूत तब तक यहां से नहीं जा सकता जब तक वारंट आ नहीं जाता। होम्स की आवाज में कुछ ऐसा असर था कि कंपनी के आदमियों ने ताबूत को नीचे रख दिया। पीटर्स के माथे पर बल पड़ गए और वो फुर्ती से घर के अंदर घुसकर गायब हो गया। होम्स ने अपनी जेब से दो पेचकस निकाले और एक मेरे हाथ में थमा दिया। वो इन दोनों को बेकर स्ट्रीट से अपने साथ लेकर आया था। जल्दी करो वाटसन, हमें जल्दी इसका ढक्कन खोलना है। हम दोनों ने फुर्ती से एक एक करके ढक्कन के पेचों को खोलना शुरू किया और कुछ ही मिनटों के बाद ताबूत का ढक्कन खोल दिया गया। जब हम ऐसा कर रहे थे तो अंदर से क्लोरोफॉर्म की बहुत ही तेज गंध आ रही थी। ढक्कन खुलने पर सबने देखा कि उसके अंदर एक महिला का शरीर पड़ा हुआ था, जिसके सिर पर क्लोरोफॉर्म में भीगा एक कपड़ा लपेट दिया गया था। होम्स ने उस कपड़े को खींचा और एक बहुत ही खूबसूरत महिला का चेहरा हमें नजर आया। होम्स और मैं फुर्ती से उसे उठाकर घर के अंदर ले गए और उसे हॉल में पड़े एक सोफे पर लिटा दिया। जल्दी देखो वाटसन, कहीं हमें बहुत देर तो नहीं हो गई है। मैंने औरत की नब्ज चेक की। वो बहुत ही धीमी चल रही थी, बिल्कुल ना के बराबर। आधे घंटे तक मैं जी जान से उसे होश में लाने की कोशिशों में जुटा रहा। आखिरकार मेरी मेहनत रंग लाई और लेडी ने आंखें खोल दी, लेकिन वो अभी भी बात करने की हालत में नहीं थी। तभी एक के पीछे एक दो कैब आकर घर के दरवाजे पर रुकी। पहली से लेस्ट्रेड उतरा और दूसरी से मिस्टर ग्रीन। लेस्ट्रेड को देखकर होम्स ने कहा, ओह, तो हमारा वारंट आ गया है, लेकिन अफसोस कि हमारे पंछी पहले ही उड़ चुके हैं और ये आ गए हैं मिस्टर ग्रीन, और मुझे पूरा यकीन है कि वो इस महिला की देखभाल में कोई भी कसर नहीं उठा रखेंगे। गुड मॉर्निंग मिस्टर ग्रीन, मुझे लगता है कि जितनी जल्दी हम लेडी फ्रांसिस को यहाँ से ले जा सकें उतना ही बेहतर होगा। और इस बीच ये लोग उस बेचारी गरीब बूढ़ी औरत के अंतिम संस्कार को अंजाम दे सकते हैं जो उस ताबूत में पड़ी हुई है। उसके बाद वहाँ हमारे करने के लिए कुछ नहीं था और हम वापस बेकर स्ट्रीट लौट आए। शाम को जब हम अपनी आराम कुर्सियों पर बैठे बातें कर रहे थे तो मैंने होम्स से पूछा, तुम्हारे दिमाग में ये आइडिया आया कैसे होम्स कि लेडी उस ताबूत के अंदर होंगी? होम्स ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा, मैं पूरी रात इस सोच में डूबा हुआ था वाटसन कि कहीं से कोई सुराग या कोई ऐसी चीज़ मिल जाए जिसके सहारे मैं आगे बढ़ सकूं। और वो बात मेरे ध्यान में आई सुबह। तुम्हें याद होगा फिलिप ग्रीन ने हमें बताया था कि जब वो उस औरत का पीछा कर रहा था तो वो अंडरटेकर की दुकान में गई थी और वहां उसने कहा था कि इसे अब तक हो जाना चाहिए था, और काउंटर वाली लड़की ने कहा था कि वो सामान्य से अलग होने के कारण उसमें ज़्यादा टाइम लग रहा है। वो बात उस ताबूत के बारे में हो रही थी। ताबूत सामान्य से अलग आकार का बनवाया गया था और इसका मतलब सिर्फ ये हो सकता था कि उसे किसी विशेष माप के लिए बनाया गया था। लेकिन क्यों? फिर मुझे उसकी गहराई की याद आई जो सामान्य से काफ़ी ज़्यादा थी, नीचे की तरफ थोड़ी दबी हुई। इतने छोटे से शरीर के लिए इतने बड़े ताबूत का ऑर्डर भला कोई क्यों देगा? इसका एक ही कारण हो सकता था कि उसमें उनको एक की जगह दो शरीरों के लिए जगह चाहिए थी। दोनों को एक ही डेथ सर्टिफिकेट के तहत दफनाया जाना था। ये बात इतनी साफ और स्पष्ट थी, लेकिन पता नहीं क्यों कल पूरा दिन ये बात मेरे दिमाग में आई ही नहीं। ये आई आज सुबह सात बजे के बाद। आठ बजे ताबूत को दफनाया जाना था। हमारे पास बस सिर्फ ये एक ही मौका था कि ताबूत के घर से निकलने से पहले ही हम उसे रोक लें। इस बात की संभावना काफ़ी कम थी कि वो हमें जीवित मिलेगी, लेकिन फिर भी हम इस मौके को छोड़ नहीं सकते थे और आखिरकार हम लेडी को बचाने में कामयाब हो पाए। अफसोस बस इसी बात का है कि अपराधी हमारे हाथ से साफ बचकर निकल गए, लेकिन मुझे इस बात की भी पूरी उम्मीद है कि लेस्ट्रेड जल्दी से उनका पीछा नहीं छोड़ेगा और हो सकता है कुछ ही महीनों में तुम्हें उनके पकड़े जाने का शुभ समाचार भी मिल जाए। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी इसके बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।